अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, कैसी हैं? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने ज़माने में रखे, खैर आफ़ियत से रखे। आज हम प्रिंटेड गला बनाएंगे। इसके लिए हमने रफ सी फ्यूजिंग थी जिसमें मैंने पहले गला बनाया था, उसको मैंने साइड से कट करके जो हमारा प्रिंट बना हुआ है उसी के कोनों पर हमने वो फ्यूजिंग लगा दी है। सेंटर का हमने यहाँ पर गला कट कर देना है। नीचे गले में भी हमने कट लगा देना है सेंटर में। यह हमने गले को कट कर दिया है। trouser की हमने पट्टी ली है, इसको हमने आड़ा कटिंग कर लिया है। ये पट्टी डेढ़ इंच की चौड़ी पट्टी है, इसकी हमने पाइपिंग बनानी है। तो वो पट्टी को हमने सीधा रखा है और गले की यहाँ पर बैक साइड है, इसी पर हमने पाइपिंग बनानी है। पाइपिंग के लिए हमने बिल्कुल ही गोल और हमने सिलाई लगानी है और सिलाई हमने बिल्कुल बराबर बराबर लगानी है। अभी हम पहली सिलाई में हम अगर सिलाई बराबर लगाएंगे तो हमारी पाइपिंग फिनिशिंग से और सफाई से और ख़ूबसूरत बनेगी। और इसी तरह हमने पूरे गले में राउंड शेप में हमने ये पाइपिंग लगा देनी है। आगे रफ कपड़ा हमने कट कर देना है। सेंटर में हमने कट लगा देने हैं छोटे छोटे गले की गुलाई में। नीचे भी हमने कट लगा देना है। यहाँ हमने पाइपिंग जो निकाली है उसको हमने मोड़ते हुए अभी हम पाइपिंग बनाते जाएंगे। बिल्कुल ही बराबर हमने पाइपिंग बनानी है। तो हम गले को सिर्फ और सिर्फ पाइपिंग को मोड़ते जाएंगे और पाइपिंग बनाते जाएंगे, क्योंकि हमने पहली सिलाई हमने बराबर रखी है तो इससे हमारे गले की पाइपिंग बहुत ही फिनिशिंग से और सफाई से और ख़ूबसूरत बनकर निकलेगी। तो पूरे गले में हमने इसी तरह से पाइपिंग बना लेनी है। यहाँ हमने दो इंच की पट्टी ली है। इस पट्टी को हमने दोनों तरफ मोड़ते हुए हम पहले एक सिलाई लगाएंगे ऊपर, उसके बाद हमने जो गले में कट लगाया है उनको जॉइन करने के लिए हम ये पट्टी इस्तेमाल करेंगे। तो एक तरफ हमने पट्टी को रखते हुए हमने सिलाई लगा दी पाइपिंग की। अब दूसरी तरफ भी हमने गले को मोड़ते हुए हमने पाइपिंग के ऊपर, पाइपिंग के ऊपर नहीं, साइड में हमने ये सिलाई लगाते हुए हमने इस पट्टी को जॉइन कर देना है। यहाँ पाइपिंग में से बैक साइड की तरफ जो रफ कपड़ा बचा है उसको हमने बिल्कुल ही बारीक सा मोड़ते हुए हमने दूसरी तरफ दूसरी सिलाई लगा देनी है। यहाँ बैक साइड की तरफ जो सिलाई नज़र आएगी वो बिल्कुल ही एक पाँव का मार्जिन रखते हुए ये सिलाई नज़र आएगी। यह हमारा गला बन गया है। अब इसमें हम मोती लगाएंगे छोटे-छोटे। ये हमारे पास ग्रीन कलर के मोती हैं तो हम वही लगाएंगे पूरे गले में। ये हमने गला बना के तैयार कर दिया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब।